वीडियो देखने वाले आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। pakistan ने China के साथ मिलके India के खिलाफ एक बहुत बड़ी दुस्साहस की है। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं, बहुत बड़ी दुस्साहस की है Gilgit Baltistan वाले एरिए में। मैं ये सारे सिनारियो आपको बता रहा हूं कि आखिर हुआ क्या है। pakistan के जो वो बोलता है आजाद कश्मीर वाला एरिया, हालांकि Gilgit Baltistan और आजाद कश्मीर दोनों को अलग-अलग नाम दिया है, और अब जब नया मैप जारी किया है जिसमें India के जूनागढ़ को दिखाया गया है, उसमें आजाद कश्मीर और Gilgit Baltistan को अपने एरिया में दिखा दिया है। मतलब जो उसके अंदर थी वो तो बाहर आ ही गई है। लेकिन मैं इसके बारे में आपको नहीं बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं कि लगभग 2000 पट्टे जारी कर दिए हैं इलीगल माइनिंग्स के Gilgit Baltistan वाले एरिए में। किसको दिए हैं? China को दिए हैं ऑब्वियसली। उसमें pakistan ने अपने कानून का भी उल्लंघन किया है, जी हाँ, और इन्वायरमेंटल क्लियरेंस का भी, जो इन्वायरमेंटल कंडीशन होता है, इन्वायरमेंटल क्लियरेंस मिलता है कोई भी प्रोजेक्ट लगाने के लिए, उसको भी नजरअंदाज किया है। और सबसे बड़ी बात, वो एरिया हमारा है, वो एरिया India का है, वो एरिया भारत और भारतीय का है, तो फिर वो एरिया का पट्टा pakistan किसी को कैसे दे सकता है? और जो पट्टा लिया उसको थोड़ा भी नहीं दिखा कि हम क्यों पट्टा ले रहे हैं India वाले एरिया को, जब India तुमको पट्टा दे ही नहीं रहा है तो। हालांकि China वो हर एक पॉसिबल कोशिश करता है जिससे India को हर्ट किया जा सके। अब मैं बताता हूं हुआ क्या है। Gilgit Baltistan में China के, China के सरकारी कंपनियों को और बहुत सारे कंपनियों को लगभग 2000 इलीगल पट्टे दिए जा चुके हैं, कॉन्ट्रैक्ट्स दिए जा चुके हैं माइनिंग के। और कौन-कौन चीजों के माइनिंग के? सोना के माइनिंग के, Uranium के माइनिंग के, मोलिब्डेनम के माइनिंग के। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं, वहां आयरन ओर्स भी है। वो एरिया रिच है मिनरल रिसोर्सेज के लिए, ना सिर्फ टूरिज्म के लिए, मिनरल रिसोर्सेज के लिए। तो India से बिना पूछे, pakistan पूछेगा भी, जब वो बोलता है कि हमारा एरिया, तो पूछा नहीं। और सबसे बड़ी बात है, China ने वो एरिया ले लिया। वो हमारा एरिया कैसे ले लेगा माइनिंग के लिए, एक सबसे बड़ी बात है। और वहां के लोगों को भी कंसल्ट नहीं किया गया, क्योंकि वहां के नागरिक अपने आप को खुद को पाकिस्तानी नागरिक नहीं मानते हैं Gilgit Baltistan वाले एरिया को। ये बातें नासिर अजीज खान, जो pakistan, जो यूनाइटेड कश्मीर पीपल्स पार्टी के चीफ स्पोक्समैन है, मुख्य प्रवक्ता है, उन्होंने ये बातें बोली। और उन्होंने बोला कि आने वाली जो कन्वेंशन होगा यूनाइटेड नेशन का जेनेवा में, उसमें हम ये सारे मुद्दा उठाएंगे और pakistan का पर्दाफाश कर देंगे। कुछ लोग कहेंगे कि ये सिर्फ एक लीडर बोला, जी नहीं, पिछला साल पिछला साल अपोजिशन लीडर Gilgit Baltistan में एक दिखावे के लिए असेंबली भी है। जी हाँ, Gilgit Baltistan में दिखावे के लिए असेंबली, हालांकि सारा चीज़ें वहाँ के राज्यपाल की मदद से चलती है और जो भी इस्लामाबाद डिक्टेट करता है वो असेंबली वही करती है। लेकिन उसके एक अपोजिशन लीडर ने ये मुद्दा उठाया था 2019 में ऑलरेडी, लेकिन उसके मुंह को सदा सदा के लिए बंद करा दिया गया। और वहाँ के नेशनल मीडिया, कोई भी मीडिया इस बातों को अपने मुखपत्रों में या अपने टीवी चैनलों में यह बातों पे बात को सीधा नज़रअंदाज कर दिया, क्योंकि वहाँ फ्री मीडिया नहीं है। जो भी ऑब्वियसली वहाँ फ्री मीडिया नहीं है, जो भी pakistan डिक्टेट करता है वो करना होता है, जो नहीं करता है उनका काम तमाम कर दिया जाता है। अब pakistan अभी अभी तक ये सारी कामें बलूचिस्तान में कर रहा था, जिसके लिए वहाँ के लोग जोर शोर से पाकिस्तानियों का विरोध कर रहे हैं। और ऐसे भी आई कि जब पाकिस्तानी सेना अपने चौकियों छोड़ के भाग गई, वहाँ के लोग विरोध करने लगे, तो क्योंकि वहाँ भी इलीगल माइनिंग्स कर रहा है China. और China करेगा, क्यों नहीं करेगा? China को जब कोई चीज़ें फ्री में मिल जाती है तो करेगा ही करेगा। और pakistan को देखना चाहिए, वो ना सिर्फ अपने इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय कानून का उल्लंघन किया pakistan ने, बल्कि वहां के कानून का भी उल्लंघन किया। जो Gilgit Baltistan को यह अधिकार देता था कि वहां इलीगल माइनिंग्स नहीं होंगी, वहां माइनिंग्स नहीं होगी, उसका भी खासकर pakistan उसमें इन्वॉल्व नहीं होगा बिना वहां लोकल कंसल्टेशन के। लेकिन pakistan ने ये सारी हरकतें की और अब वहां के लोग आवाज उठाने लगे हैं, Gilgit Baltistan के लोग आवाज उठाने लगे हैं। अभी हाल ही में वहां डायमेर भाषा डैम कंस्ट्रक्ट करने के लिए pakistan और China के साथ कॉन्ट्रैक्ट हुआ, जिसमें pakistan मिलिट्री का कॉन्ट्रैक्ट हुआ। 442 बिलियन रुपीस का वो प्रोजेक्ट है, समझ जाइए कितनी बड़ी प्रोजेक्ट है, जिसमें 70% हिस्सेदारी China की होगी। तो China को भी समझना चाहिए और अंतर्राष्ट्रीय लोगों को भी समझना चाहिए, डिस्प्यूटेड टेरिटरी में तीसरा कंट्री आके कैसे ले सकता है कुछ, ऑब्वियसली है। और माइनिंग इलीगल हो रही है तो जब हमारा एरिया है, जब India उसमें इन्वॉल्व ही नहीं है तो कैसे कर सकता है। और हमारे जो लीडर थे, हमारे जो मिनिस्ट्री थी, उन्होंने ये बातें क्लियर कहा था कि जो इलीगल डैम का कंस्ट्रक्शन हो रहा है उस एरिया में, ये हमारे जम्मू कश्मीर और लद्दाख को सबमर्ज कर देगा। इसका मतलब बहुत ही कड़ा मैसेज था pakistan को। India कुछ भी हद तक जा सकता है अगर हमारे एरिया को कुछ भी होगा तो। वो है हमारा एरिया, लेकिन जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है हमारे पास है, उसमें थोड़ा बहुत भी पानी आया तो India उसको समझा देगा। और China को भी समझना चाहिए और अंतर्राष्ट्रीय मानकों को भी समझना चाहिए, जो अंतर्राष्ट्रीय ऑर्गेनाइजेशन है, कि China कोई तीसरा कंट्री में कैसे आके कर सकता है। वो India और pakistan का जो भी मसला है, हालांकि India कहता है वो हमारा है और हमारा है, हमारे संविधान ये बातें कह चुका है कि वो हमारा है, तो फिर pakistan China वो वहाँ इलीगल माइनिंग्स कैसे कर सकता है। और pakistan इसलिए दे रहा है कि सोचता है कि इसको भी इन्वॉल्व करें, लेकिन China को अब ये समझना चाहिए कि India से आपको दूर ले जाएगा, और दूर तो आप जा ही रहे हो अपने हरकतों से, और आपके इमेज के लिए अच्छा नहीं है। अब ये देखना है कि भारतीय गवर्नमेंट किस तरह का प्रतिक्रिया देती है, क्योंकि अब ये खबरें खुल के आने लगी है, तो भारतीय गवर्नमेंट का प्रतिक्रिया का इंतजार है और भारतीय गवर्नमेंट अपना स्टेप्स जरूर ले रही होगी।
ये सारी हरकतों को काउंटर करने के लिए और सून बहुत जल्दी हम Gilgit Baltistan को India में इंक्लूड कर लेंगे। अभी तक जो आप मेरे साथ जुड़े हैं, अगर ये मेरा न्यूज़ आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कर लीजिए। धन्यवाद।